वेलकम टो अलमोस्ट एक्सो फाइनली गाईज रियलमी जी टी मास्टर एडिशन जो डिवाइज है इस डिवाइज में रियलम यूई 3.0 का अरली एक्सस बीटा फॉर्म को लाई कर दिया है किस प्रकार से आपको इस बीटा फॉर्म को अपलाई करना आपके डिवाइज में और किन वीज़स को आपर इस अपडेट को अपने डिवाइज में अपडेटेट करना चाहिए और किन वीज़स को आपर इस अपडेट को मिस करना चाहिए इस अपडेट से लेड़ सारी कुछ डिटाल से इस वीडियो के सास्थ सेयर करूंगा तो वीडियो का स्टार्ट से तक जरूर देखिएगा तक ही दिगर इंफोर्मेशन आपको पूरतर समझ में आ जाए तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अब बात करते हैं अब बात करते हैं Realme GT Master Edition डिवाइस के Realme UI 350 Early Access बीटा फोर्म के बारे में उस बीटा फोर्म को अपलाई करने से पहले मैं आपको बदाना चाहूँगा अगर आपने डिवाइस में कुछ भी important काम करते हैं तो आप इस update को miss कर दीजगा आप official update का wait कर दीजगा क्योंकि आपर इस update के साथ में आपके डिवाइस में कई सारे problem देखने को मिलेंगे जैसे बेटरे डेन इसूस, लेगिंग इसूस, नेटवर के इसूस और आपर और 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 बी कई सारे problem देखने को मिल सकते हैं कि आपर उन users के बारे में बात करें जिन्यों इसको आपने डिवाइस में टेस्ट के साथ से बीटा फोर्म को apply करना है तो मैं आपको step by step बता जाता हूँ आपको आपके device की setting में चलियाना है setting में जाने बापको software भी click करना है वहाँ पर आप click करना है तो आपको right top corner पर setting का icon देखने को मिलेगा उस पर आपको click कर देना है तो आपको trial versions होगा, trial version पर आपको click करना है वहाँ पर आपको early access देखने को मिलेगा आपके device में तो आपको फटा फट से उस form को apply कर लेना है अगर आप apply नहीं करते हैं तो आप पर limited sito के साथ provide किया जाता है तो आपको आपको apply कर देना है आपका जो form है वह under view में चले आएगा आपको trial version के नीचे under view सो होगा आपका form एक या दो दिन में approve या फिर past हो जाएगा उसके बाद आपको आपके device में realme UI 350 का beta update देखने को मिलेगा उस beta update को install करने से पहले मैं आपको बतना चाहूंगा अगर आपके device में आपका important data है जैसा audio, video, file तो आपको copy कर लेना है अगर आपर update के साथ में ज़्यादा कुछ problem देखने को मिलती है तो आपका data भी clear हो सकता है और आपके device में 60% plus charge होना चाहिए और आपर internal storage 10GB free space होना चाहिए तब ही आप अपने device में realme UI 350 का beta update को install करिएगा तो इस update से लेटेर सारी कुई detail से इस वीडियो के साथ share कर दी गई है अगर वीडियो चले लेगे तो वीडियो को like कर देना अधिक जान करिक्ला में आपको जोइन हो जाना है मिलते अगले वीडियो में तब तक लिए बाबाई टेक केर